Hey guys, welcome back to my channel. So guys, क्या आप लोगों के साथ भी बालों के झड़ने, टूटने, बालों की ग्रोथ की प्रॉब्लम हो रही है? अगर ये सारी प्रॉब्लम आपके साथ हो रही है तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को फुल और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपकी ये सारी ही प्रॉब्लम खत्म हो जाएंगी, वो भी बिल्कुल फ्री में। यस गाइस, बिल्कुल फ्री में आप लोगों की ये सारी ही प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो गाइस जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे कि आप लोगों को ऐसी ही अमेजिंग और भी वीडियोस मिलती रहे। साथ ही गाइस इस चैनल पर मैं आप लोगों के साथ में अपना यूट्यूब जर्नी का एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ, जिससे कि आप लोगों में से अगर कोई यूट्यूब स्टार्ट करना चाहता है तो उसको हेल्प मिल सके कि उसे यूट्यूब कैसे स्टार्ट करना है और किन बातों का ध्यान रखना है। तो गाइज अगर ऐसा कोई भी है यहाँ पर जो यूट्यूब स्टार्ट करना चाहता है और उसके अगर कोई क्वेश्चन है, क्वेरीज है, तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकता है, मैं उनका आंसर ज़रूर करूंगी। तो चलिए फिर आज की ये वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
गाइज ये आप लोगों का night hair care routine है। सोने से जस्ट पहले आपको इसे करना है। आप लोगों को सबसे पहले अपने हेयर को दो सेक्शन में डिवाइड करना है और अपने फिंगर की हेल्प से अपने हेयर को सुलझाना है, डिटैंगल करना है, जैसे कि मैं वीडियो में कर रही हूँ। इसके बाद गाइज आपको अपने हेयर को कॉम्ब करना है कॉम्ब की हेल्प से। गाइज अब आपको आपके हेयर का छोटा सा सेक्शन लेना है और कॉम्ब लेकर कॉम्ब करना है। लेकिन गाइज आपको कॉम्ब डायरेक्ट स्कैल्प से नहीं करना है, आपको हेयर लेंथ पे पहले कॉम्ब करना है। सबसे नीचे वाले लेंथ में आपको पहले कॉम्ब करना है, फिर थोड़ा सा ऊपर कॉम्ब करना है, उसके बाद लास्ट में आपको अपने स्कैल्प से कॉम्ब करना है। हमेशा इसी तरीके से कॉम्ब करेंगे तो बाल बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। ऐसे ही गाइस आपको अपने हेयर के थोड़े-थोड़े सेक्शन को लेते जाना है और कॉम्ब करते जाना है। ऑलवेज आपको इसी टेक्निक से अपने हेयर को कॉम्ब करना चाहिए, यही बेस्ट वे है। अब हेयर कॉम्ब करने के बाद आपको अपने फिंगर टिप की हेल्प से अपने स्कैल्प पर मसाज करना है। पहले आपको सीधे इस तरीके से मसाज करना है और उसके बाद आपको रिवर्स में मसाज करना है, जैसे कि मैं वीडियो में कर रही हूँ। आपको इस तरीके से सारे बाल आगे लेकर आने हैं और मसाज करना है। इस तरीके से आपको मसाज कुछ तीन से चार मिनट के लिए करना है। रिवर्स मसाज करना गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे स्किप नहीं करना है। तीन चार मिनट मसाज करने के बाद वापस से आपको अपने हेयर को सीधा कर लेना है और एक बार फिर से अपने हेयर को कॉम्ब करना है, जैसे कि हमने पहले कॉम्ब किया था। हेयर का एक सेक्शन लेना है, पहले लेंथ पे कॉम्ब करना है एंड then scalp पे कॉम्ब करना है। फिर इसी तरीके से आपको अपने सारे बालों को कॉम्ब कर लेना है और बालों को पूरी तरीके से डिटैंगल कर लेना है। फिर आपको कोकोनट ऑयल की एक दो ड्रॉप लेनी है, उसको अपने हैंड पर डालना है, थोड़ा सा वार्म करना है और अपने बालों में लगा लेना है।
ऐसा करने से गाइज आपके हेयर में स्प्लिटेंस नहीं होंगे, आपके हेयर बहुत ही अच्छे हो जाएंगे। अगर कैस्टर ऑयल है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। फिर एकदम साइड में आपको अपने हेयर को लेकर आ जाना है सारे बालों को, और फिर एक साइड में ब्रेड बनानी है। साइड में ये जो आप ब्रेड बनाएंगे वो टाइट नहीं होनी चाहिए, थोड़ी लूज होनी चाहिए। अगर टाइट होगी तो आपके बाल टूट जाएंगे। हेयर को गाइस ओपन कर कर नहीं सोना चाहिए, इस तरीके से ब्रेड बनाकर ही सोना चाहिए। अब आप रेडी हैं सोने के लिए।
तो गाइस बस आप लोगों को इतना सा ही करना है और आप लोगों के हेयर की सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। आप लोगों के हेयर दो गुना तेजी से बढ़ने लगेंगे और आपके हेयर में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन शर्त यही है कि ये जो स्टेप्स हैं वो आप लोगों को डेली फॉलो करने हैं। अगर आप डेली फॉलो करेंगे तो बिना पैसे खर्च किए आपके हेयर में बहुत ही अच्छा रिजल्ट आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइस जो भी आप लोगों को रिजल्ट मिले वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करना। और अगर यहाँ पर कोई भी ऐसा पर्सन है जो सीसीएस यूनिवर्सिटी से कोई कोर्स कर रहा है और डेली की अपडेट चाहता है तो वो मेरे दूसरे वाले चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो गाइज आज की इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं next time, bye, take care.